नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर सामाजिक अध्ययन पाठ बारह वायुमंडल से महत्वपूर्ण प्रश्न ही रहेंगे। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वायुमंडल का संगठन बताइए। तो वायुमंडल का संगठन हमारे चारों ओर फैले हुए अनेक गैसों का मिश्रण है। इस मिश्रण में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन, 21 प्रतिशत ऑक्सीजन और 0.03 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड तथा जीरो पॉइंट संतानवे प्रतिशत अन्य गैसें, जिनमें से हाइड्रोजन, आर्गन, हीलियम, ओजोन आदि गैसें पाई जाती हैं। इसके साथ इसमें कुछ मात्रा में जल वाष्प, धूल के कण, धुआं आदि विद्यमान रहती है। ऑक्सीजन जीवनदायिनी गैस है। वायुमंडल में नाइट्रोजन अधिक मात्रा में होते हुए भी अप्रत्यक्ष रूप से वनस्पति के विकास में सहायक है। हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के मिलने से पानी बनता है। कार्बन डाइऑक्साइड और जल दोनों ही पेड़ों के विकास में सहायक है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से पृथ्वी का तापमान बढ़ जाता है, क्योंकि यह गैस सूर्य की ऊष्मा को अंतरिक्ष में वापस जाने से रोकती है। इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा को पेड़ पौधे द्वारा संतुलन किया जाता है। ओजोन गैस सूर्य से आने वाली घातक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। और आगे अब वायुमंडल से आप क्या समझते हैं, वायुमंडल की संरचना का वर्णन भी बताया जाएगा। तापक्रम में परिवर्तन की दर के आधार पर वायुमंडल को पांच परतों में विभाजित किया जाता है। क्षोभ मंडल में समताप मंडल, मध्य मंडल, ऊष्मा मंडल, वायु मंडल। तो पहले जान लेते हैं क्षोभ मंडल। इसकी ऊंचाई ध्रुवों पर आठ किलोमीटर तथा विषुवत वृत्त पर अट्ठारह किलोमीटर तक है। इस परत पर जल वाष्प तथा धूल के कण पाए जाते हैं। इसमें मौसम संबंधित सभी घटनाएं जैसे बादल, वर्षा, तूफान आदि घटित होती है। इस परत में सभी प्रकार का जीव पाया जाता है। इसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान घटता जाता है। इस मंडल को परिवर्तन मंडल के नाम से भी पुकारते हैं। समताप मंडल यह वायुमंडल की दूसरी परत है। इसकी ऊंचाई 50 किलोमीटर है। इसमें 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान समान रहता है, फिर क्रमशः बढ़ने लगता है। अब तीसरा है मध्य मंडल। इस मंडल की समुद्र तल से ऊंचाई 50 से 80 किलोमीटर तक है। 50 से 80 किलोमीटर तक है।
इस मंडल में जल वाष्प, बादल तथा धूल आदि के कणों की कमी से तापक्रम कम रहता है और वायु काफ़ी तेज चलती है। चौथा है ऊष्मा मंडल। इस मंडल का फैलाव समुद्र तल से 80 किलोमीटर की ऊंचाई से शुरू होता है। इस मंडल में वायु का घनत्व तो कम होता है, अतः इस मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापक्रम में वृद्धि होती जाती है। इस मंडल में दो अन्य परतें, ओजोन परत तथा आयन परत भी पाई जाती है। आयन परत को आयन मंडल भी कहते हैं। ओजोन गैस की परत पृथ्वी की लगभग 30 किलोमीटर से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक होती है। इस क्षेत्र में ओजोन गैस की प्रधानता होती है। ओजोन गैस की यह परत सूर्य से पृथ्वी पर आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को सोख लेती है। आयन परत पृथ्वी से 80 से 400 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। इस परत में विद्युत कण उपस्थित रहते हैं, जो पृथ्वी से प्रक्षेपित विद्युत तरंगों को रोककर पुनः पृथ्वी पर लौटा देते हैं। ये तरंगें विभिन्न प्रकार की रेडियो और ट्रांजिस्टर द्वारा प्रसारित विभिन्न कार्यक्रमों को सुनने में हमारी सहायता करती है। ध्रुवों पर ध्रुवीय प्रकाश भी हमको इस परत के उपस्थित रहने के कारण दिखाई देता है। लास्ट है वायुमंडल। वायुमंडल वायुमंडल की बाहरी परत है। इसकी ऊपरी सीमा अनिश्चित है। इस परत में वायुमंडल का घनत्व सबसे कम होता है। वायु का घनत्व कम होने के कारण वायु विरल हो जाती है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 और 15 में दोनों पूछा गया है, वायुमंडल का महत्व बताइए। वायुमंडल का महत्व, तो वायुमंडल का क्या महत्व है? वायुमंडल पृथ्वी पर जीवन के लिए वायुमंडल आवश्यक है। जीवन का अस्तित्व बनाए रखने के लिए वायुमंडल का निम्न महत्व है। यह सूर्य से आने वाली घातक एवं हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकता है। इन किरणों से जीवधारियों को बचाने में सहायता करता है। पृथ्वी पर जीवन हेतु अनुकूल तापमान बनाए रखता है, जिससे धरातल का तापक्रम न तो अधिक गर्म और न ही अधिक ठंडा रहता है। वायुमंडल द्वारा पृथ्वी पर ध्वनि तरंगें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है। वायुयान की उड़ान में वायुमंडल के कारण ही संभव हो सकती है। जीवन के लिए उपयोगी गैस भी हमको वायुमंडल द्वारा ही प्राप्त होती है। आगे बात करते हैं भूतल पर वायुदाब पेटियों के विकास व वितरण को सकारण स्पष्ट कीजिए। धरातल पर वायुदाब का वितरण असमान है। वायुदाब तापमान, जल वाष्प और पृथ्वी की परिभ्रमण गति आदि आदि कई बातों से प्रभावित होता है। धरातल पर वायुदाब दो प्रकार का पाया जाता है, उच्च वायुदाब, दूसरा है निम्न वायुदाब।
वायुदाब का वितरण क्रमबद्ध पेटियों के रूप में मिलती है, परंतु स्थल तथा जल के असमान वितरण के कारण इन पेटियों की क्रमबद्धता में व्यवधान पड़ता है। वायुदाब की ये पेटियाँ पृथ्वी के एक ऐसे गोले पर संभावित मानी जाती है जो संपूर्ण रूप से स्थल ही स्थल हो या फिर जल ही जल। पृथ्वी के गोले पर वायुदाब की जो पेटियाँ पाई जाती हैं, जो निम्न प्रकार से है। भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी। इस प्रकार विस्तार भूमध्य रेखा के समीप लगभग पाँच अंश उत्तरी अक्षांश और पाँच अंश दक्षिणी अक्षांश तक है। सूर्य के उत्तरायण तथा दक्षिणायन होने पर इस पेटी में खिसकाव या स्थानांतरण होता रहता है। भूमध्य रेखा पर वर्ष पर्यंत सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती है तथा दिन रात बराबर होते हैं, जिस कारण अत्यधिक तापक्रम के कारण वायु हवाएँ गर्म होकर फैलती तथा ऊपर उठती हैं। स्वरूप फलस्वरूप वायुदाब सदैव निम्न रहता है। इस प्रकार वायुमंडल में संवहन धाराएँ उत्पन्न हो जाती है। इस क्षेत्र में धरातल पर पवनों में गति कम होने के कारण शाश्वत वातावरण रहता है, अतः उसे शांत क्षेत्र कहा जाता है। और आगे है उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी। दोनों गोलार्ध उत्तरी एवं दक्षिणी में इनका विस्तार तीस अंश से पैंतीस अक्षांशों के मध्य पाया जाता है। यहाँ पर शीतकाल में दो महीने छोड़कर वर्ष पर्यंत उच्च तापमान रहता है। अधिक तापमान रहते हुए भी यहाँ पर उच्च वायुदाब पाया जाता है। यहाँ पर उच्च वायुदाब पाया जाता है। यहाँ पर वायुदाब तापमान से संबंधित न होकर पृथ्वी की दैनिक गति और वायु में अवतलन से संबंधित है। आगे है उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटियाँ। इन पेटियों का विस्तार दोनों गोलार्धों पर साठ अंश से पैंसठ अक्षांशों में पाया जाता है। तापमान कम पाया जाता है, फिर भी वायुदाब कम पाया जाता है, क्योंकि पृथ्वी की भ्रमणशील गति यानी रोटेशन के कारण इन अक्षांशों में वायु फैलकर स्थानांतरित हो जाती है। आगे है ध्रुवीय उच्च वायुदाब की पेटी। ध्रुव वृत्तों से ध्रुव की ओर जाने पर वायुदाब बढ़ता जाता है। ध्रुवों के निकट तो उच्च वायुदाब का एक विशेष क्षेत्र बन जाता है। ध्रुवों पर कठोर शीत का वातावरण हमेशा रहता है, इसीलिए यहाँ उच्च वायुदाब पाया जाता है। आगे बात कर लें वायु तापमान का परिचय के बारे में, तो इस पे है वायु तापमान का परिचय दीजिए। यद्यपि सूर्य पृथ्वी की ऊर्जा एवं ताप प्राप्ति एकमात्र माध्यम है, किंतु वायुमंडल सीधे सूर्य ताप से गर्म नहीं होकर पृथ्वी के गर्म होने के पश्चात उससे जो भौतिक या पार्थिव विकिरण होता है उसे गर्म होता है, क्योंकि वायुमंडल की निचली परतों में आते हुए सूर्य ताप का सिर्फ पंद्रह प्रतिशत भाग ही जलवाष्प एवं धूल के कण ग्रहण करते हैं। इस प्रकार वायुमंडल की निचली परतें सर्वप्रथम भौतिक वितरण से गर्म होती है एवं उसके पश्चात एक एक कर ऊपरी परतें सामान्यतः गर्म होती है। रात्रि को वायुमंडल के ठंडे होने की भी यह प्रक्रिया बनी रहती है। अतः वायुमंडल निम्न विधि से गर्म एवं ठंडा होता है। तो विधि में सीधे पहला है, सीधे सूर्य ताप प्राप्ति से, सीधे सूर्य ताप प्राप्ति से वायुमंडल की निचली परतों में उपस्थित धूल के कण 11 प्रतिशत एवं जलवाष्प 4 प्रतिशत आते हुए सूर्य ताप को अवशोषित कर लेती है, किंतु यह क्रिया सभी ऋतुओं में समान नहीं रहती। वर्ष वर्षा के पश्चात धूल के कणों में कमी से अवशोषण कम हो जाता है, किंतु लंबे समय तक बादल छाए रहने से सूर्य ताप की सतह वास्तविक प्राप्ति कम हो जाती है। संचालन द्वारा, संचालन विधि में ताप का प्रसार कणमय होता है। जिस प्रकार धातु के एक किनारे को गर्म करने पर सारी छड़ धीरे धीरे गर्म हो जाती है एवं दूरी बढ़ाने पर ऊष्मा कम मात्रा में पहुंचती है, किंतु इसी प्रकार सूर्य ताप से भूतल गर्म होकर अपने निकट की वायुमंडल की परत को गर्म करती है। इसे इससे ऊपर की ओर ताप निरंतर कणमय प्रसार होता रहता है। अतः निचली परतें पृथ्वी तल से सबसे अधिक ता, ताप प्राप्त करती है। आगे है संवहन द्वारा विकिरण एवं संचालन प्रक्रिया द्वारा जब वायुमंडल की निचली परत गर्म हो जाती है तो वह हल्की होकर ऊपर उठती है। ऊपर हल्के वायुमंडल में यह फैल जाती है एवं ठंडी होकर भारी होने लगती है। भारी होने पर यही वायु पुनः धीरे धीरे नीचे धरातल की ओर उतर जाती है। यहाँ यह पुनः गर्म होकर ऊपर उठती है। इस प्रकार की क्रिया निरंतर एवं क्रमवार होते रहने ही रहने को ही संवहन कहते हैं। विकिरण द्वारा जो सूर्य ताप भूतल को गर्म करता है वह ताप तरंगों के रूप में वायुमंडल के चारों ओर विकिरित होता रहता है। विशेष धरातल की प्रकृति के अनुसार विकिरण कम ज़्यादा हो जा हो सकता है। रेतीले मरुस्थल में ताप प्राप्ति शीघ्र होने से विकिरण भी तेजी से होता है। दाब परिवर्तन द्वारा जब नीचे उतरती वायु का संपीड़न होता है तो वह स्वयं भी गर्म होने लगती है एवं पृथ्वी से निकट आने पर धरातल की गर्मी से भी गर्म हो जाती है, जबकि ऊपर उठती हुई वायु फैलने एवं दाब मुक्ति से हल्की होने के साथ ही अधिक शीघ्रता से ठंडी होने लगती है। वायु वाहन द्वारा ठंडे प्रदेशों में विकसित ठंडी वायु राशि जिस प्रदेश की ओर बहेगी वहाँ के तापमान तेजी से घटेंगे, चाहे वहाँ सापेक्षतः अधिक भौतिक विकिरण भी प्राप्त हो रहा हो। इस भांति जब कोई उष्ण वायु राशि ठंडे प्रदेशों की ओर बहती है तो वहाँ के तापमान बढ़ने लगते हैं। अब आगे है वायुमंडल के आर्द्रता का परिचय दीजिए। तो आर्द्रता का माप वायुमंडल के किसी विशेष अंश में विशेष प्रकार या नमी उपस्थित है, इसे दो प्रकार से मापा जा सकता है, क्योंकि किसी वायु के अंश में सामान्यतः उसकी क्षमता से कम ही आर्द्रता पाई जाती है। इस प्रकार एक विशेष तापमान पर एक घन फुट वायु में जितना ग्रेन यानी एक ग्रेन बराबर 180 मिलीग्राम पानी का भार, एक ग्रेन बराबर 180 मिलीग्राम पानी का भार वाष्प उपस्थित है, वह उपस्थित वास्तविक या निरपेक्ष आर्द्रता कहलाएगी। जबकि एक घन फुट वायु की एक निश्चित तापमान पर जितनी अधिकतम वाष्प ग्रहण करने की क्षमता है एवं जो वाष्प उस समय उपस्थित है, उन दोनों के अनुपात के द्वारा भी आर्द्रता को प्रतिशत में पाया जा सकता है। इसे सापेक्ष आर्द्रता कहते हैं। अब आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न में, वायुमंडल किसे कहते हैं? पृथ्वी के चारों ओर से आवरण की तरह घेरे हुए हवा के विस्तृत भंडार को वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडलीय जलवाष्प का संघनन सर्वप्रथम किस पर होता है? धूल के कणों पर। ये धूल कण आर्द्रताग्राही नाभिकों की भूमिका निभाते हैं। वो सूर्य की विकिरित ऊर्जा का कितना भाग पृथ्वी पर आता है? एक बटे दो अरबवां भाग पृथ्वी पर आ पाता है। सूर्य से निकलने वाली ऊर्जा को किस नाम से जाना जाता है? विद्युत चुंबकीय विकिरण के नाम से जाना जाता है। सूर्य के पृथ्वी से कितनी दूरी पर है यह तथा यह आकार में पृथ्वी से कितना बड़ा है? सूर्य पृथ्वी से पंद्रह करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है तथा आकार में पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, सूर्य ताप किसे कहते हैं? सूर्य ताप पृथ्वी की सतह पर प्राप्त होने वाले सौर विकिरण को सूर्य ताप कहते हैं।
सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितने समय लगता है? आठ मिनट बाईस सेकंड का समय लगता है। पार्थिव विकिरण किसे कहते हैं? पृथ्वी द्वारा दीर्घ तरंगों के रूप में विकिरित सौर ऊर्जा को पार्थिव विकिरित कहते हैं। वायुमंडल किस प्रकार गर्म होता है? वायुमंडल सौर विकिरण द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से गर्म होता है। सूर्य ताप का कितना भाग परावर्तित होकर अंतरिक्ष में लुप्त हो जाता है? सूर्य का 35 प्रतिशत भाग परावर्तित होकर अंतरिक्ष में लुप्त हो जाता है। पृथ्वी पर कितने अक्षांश ताप कटिबंध पाए जाते हैं? पृथ्वी को मुख्यतः तीन अक्षांश से ताप कटिबंध में बांटा गया है, उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, शीत कटिबंधीय। वायुमंडल के संगठन में विद्यमान प्रमुख गैसों के नाम nitrogen, carbon dioxide, oxygen, neon, krypton, xenon, helium, hydrogen इत्यादि। दैनिक तापांतर से क्या अभिप्राय है? दैनिक तापांतर का अभिप्राय किसी दिन के न्यूनतम एवं अधिकतम ताप के अंतर से होता है। वार्षिक तापांतर से क्या अभिप्राय है? एक वर्ष के अधिकतम तापमान यानी ग्रीष्म ऋतु से और न्यूनतम तापमान यानी शीत ऋतु के अंतर को वार्षिक तापांतर अथवा वार्षिक ताप परिसर कहते हैं। परिसर का मतलब अंतर। आगे है, विषुवतीय प्रदेशों में वार्षिक तापांतर सबसे कम क्यों रहता है? विषुवतीय प्रदेशों में वार्षिक तापांतर सबसे कम होता है क्योंकि इस प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु तथा शीत ऋतु में प्राप्त होने वाले सूर्य ताप में बहुत कम भिन्नता रहती है। किंतु तिथियों पर अगला प्रश्न है, किन तिथियों पर सूर्य की किरणें मध्याह्न के समय विषुवत रेखा पर लंबवत होती है? 21 मार्च और 23 सितंबर को। सबसे अधिक तापमान किस समय होता है? सबसे अधिक तापमान दोपहर के तीन बजे होता है। न्यूनतम तापमान कब होता है? प्रातःकाल चार बजे, यानी कि हर सुबह चार बजे। वायुदाब क्या है? धरातल पर या सागर तल पर वायुमंडल की समस्त परतों को पड़ने वाले भार को वायुदाब कहा जाता है। वायुमंडल की विशेषता विशेष खोज कब से हुई? द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड किरणें वायुमंडल के कौन से भाग में अवशोषित की जाती है? आयन मंडल के गैसों द्वारा। अगला प्रश्न है, ओजोन मंडल का किस लिए विशेष महत्व है? ओजोन मंडल का किस लिए महत्व है? घातक पराबैंगनी किरणों को सोखने के कारण। वायुमंडल की महत्वपूर्ण चार गैसों के नाम गिनाइए। चार गैसें oxygen, nitrogen, carbon dioxide, hydrogen. गैसों के अतिरिक्त वायुमंडल की निचली परतों में और कौन से महत्वपूर्ण तत्व पाए जाते हैं? जल वाष्प व धूल के कण। धूल के कणों का क्यों महत्व है? यह प्रकाश को विकृत करते हैं, इनसे आकाश नीला दिखाई देता है।
आकाश नीला क्यों दिखाई देता है? धूल के कणों द्वारा प्रकाश किरणों को बिखेरना। वायुमंडल की परतों मंडलों के नाम लिखिए। परिवर्तन या विक्षोभ, अचल स्तर, समताप, ओजोन, एन व। अगला प्रश्न है, किसी परत या मंडल में तापमान स्थिर या समान रहते हैं, किस कारण? समताप मंडल। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, जलवायु का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो जलवायु किसी बड़े इलाके का औसत मौसम है जो एक लंबे समय से बना रहता है। उदाहरण के लिए भारत की जलवायु यूरोप की तुलना में भिन्न हो। यूरोप में अक्सर बर्फबारी होती है और भयानक सर्दी पड़ती है। भारत में ऐसी बर्फबारी और सर्दी नहीं पड़ती। सरल शब्दों में किसी इलाके के किसी एक तरह का औसत मौसम लंबे समय से बना रहता है तो उसे उस इलाके का जलवायु कहा जाता है। मौसम जहाँ कुछ दिनों या घंटों में बदल जाता है, वही जलवायु बदलने से सैकड़ों हजारों साल का समय लगता है। तो धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।